नमस्कार, आप देख रहे हैं बिजनेस टुडे बाजार। मैं हूं हर्ष शर्मा और हर बार की तरह हमारे साथ अंकुर जी हैं। तो SEBI ने एक बार फिर बड़ा एक्शन लिया है। ये SEBI की जो कार्रवाई है इसको आपको बहुत ध्यान से समझना चाहिए क्योंकि ये आपकी जेब से जुड़ी हुई है, खासकर आपकी जो मेहनत की कमाई है, जिसके खून पसीने की कमाई है, उससे जुड़ी हुई बात है। तो क्या है मामला, ये दो मामले हैं, इसके बारे में हम आपको बताएंगे और ये कैसे आपसे जुड़ा हुआ है ये भी आपको समझाने की कोशिश करेंगे। तो अंकुर जी, अभी हाल ही में SEBI ने दो बड़ी कार्रवाई की है, तो सबसे पहली कार्रवाई क्या है?
देखिए, SEBI ने दो कदम उठाए हैं। एक दो बेसिकली फाइनेंस इन्फ्लुएंसर्स थे जिनका नाम है पी आर सुंदर और जो दूसरे इन्फ्लुएंसर थे उनका नाम है गुंजन वर्मा। तो SEBI ने पहली बार किसी फाइनेंस इन्फ्लुएंसर, यानी कि आप समझिए सोशल मीडिया की दुनिया में जो इन दोनों जो चल रहा है, पहली बार दो ऐसे लोगों के खिलाफ कार्रवाई की है जिनके पास कोई भी एडवाइजरी लाइसेंस नहीं था और एडवाइजरी लाइसेंस ना होने के बावजूद ये लोग स्टॉक्स की जो टिप्स थी या रिकमेंडेशन थी अपने जो क्लाइंट्स थी उनको देती थी। तो इन दोनों के खिलाफ ये पहली बार SEBI ने कार्रवाई की है। अब सबसे पहले हम बात करेंगे पी आर सुंदर। पी आर सुंदर सोशल मीडिया में काफ़ी जाना पहचाना नाम है। अगर आप ट्विटर पे जाएं तो उनके लाखों हज़ारों फॉलोअर्स हैं और वो उनको ये माना जाता था कि वो ऑप्शन ट्रेडर, एक बेहतरीन ऑप्शन ट्रेडर हैं, लेकिन इस ऑप्शन ट्रेडिंग के काम के अलावा वो लोगों को फ्री टिप्स भी दे रहे थे, जैसा SEBI का दावा है।
हम्म, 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 हाँ,
तो जब ये शिकायतें SEBI के पास पहुंची तो SEBI ने एक्शन लिया और SEBI ने उनको नोटिस जारी किया।
हम्म,
उन्हें नोटिस जारी करके पूछा कि क्यों ना आपके खिलाफ कार्रवाई की जाए और हमें ये सबूत मिले हैं। तो जब ये मामला पी आर सुंदर के पास पहुंचा तो पी आर सुंदर ने SEBI के साथ करीब छः करोड़ रुपए में सेटलमेंट करने में अपनी भलाई समझी। तो कुल मिला के हालांकि मामला निपट गया है, पी आर सुंदर और SEBI के बीच में निपट गया है मामला, लेकिन सवाल ये उठता है या सवाल ये पूछा जा रहा है कि जो ये सवाल ख़ासतौर पर उस उस कम्युनिटी के लोग पूछ रहे हैं, यानी कि जो SEBI रजिस्टर्ड एडवाइज़र हैं वो ये सवाल पूछ रहे हैं SEBI से और ये सोशल मीडिया पे पूछ रहे हैं कि ये आखिर ये नौबत क्यों आ रही है, क्योंकि एक तरफ SEBI के नियम इतने सख्त हैं और दूसरी तरफ ऐसे सोशल मीडिया पे इन्फ्लुएंसर्स हैं जो लगातार स्टॉक्स की रिकमेंडेशन करते हैं।
हम्म, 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 हाँ, हम्म, हम्म, हाँ, एक तो सर इस पे छः करोड़ रुपए का वो जुर्माना लगाया गया है, ऊपर से इस तरह की खबरें भी कि एक साल के लिए बैन भी कर दिया गया है पी आर सुंदर को।
जी हाँ, जो पूरा वर्डिक्ट है उस वर्डिक्ट में कहा गया है कि इनकी तीन एंटिटीज़ थी, उन एंटिटीज़ के ज़रिए इन्होंने पैसे इकट्ठे किए लोगों से क्लाइंट सर्विसेज के नाम पे, प्लस जो सेटलमेंट हुआ हुआ है वो छः करोड़ से ऊपर की अमाउंट का है और साथ ही SEBI ने कहा है पी आर सुंदर को कि आप एक साल तक शेयर बाज़ार में किसी भी तरह की ट्रेडिंग, खरीद, बिक्री नहीं कर पाएंगे।
हम्म, हाँ, हाँ। बिल्कुल, और ऊपर से छः करोड़ के साथ बारह परसेंट का ब्याज भी लगाया है। दरअसल ये जो है पी आर सुंदर SEBI रजिस्टर्ड नहीं थे और इसी को लेकर SEBI ने साफ तौर पे जो SEBI के दिशा निर्देश हैं उन्होंने साफ तौर पे कहा रख, कह रखा है कि अगर कोई रजिस्टर्ड नहीं है तो उसको ये हक नहीं है कि वो investment से जुड़ी जो जानकारियाँ या अपने एक्सपीरियंस या किसी को सलाह इस तरह की चीज़ें दे। और साथ ही मैं आपको बताऊं कि जो पी आर सुंदर थे W W dot P R Sundar dot blogspot dot com के जरिए लोगों को एडवाइस देते थे और उसके बदले में पैसे लेते थे। तो इस तरह की चीज़ें भी देखी गई हैं। अच्छा अंकुर जी, दूसरा मामला क्या है जो गुंजन वर्मा का निकल कर आ रहा है?
देखिए, गुंजन वर्मा कोई बहुत बड़ा नाम नहीं है, जैसे पी आर सुंदर का बड़ा नाम था, लेकिन गुंजन वर्मा पर भी एक लाख रुपए का जुर्माना लगाया गया है।
हम्म,
गुंजन वर्मा के बारे में SEBI का जो नोट है उसमें कहा गया है कि 2018 से गुंजन वर्मा स्टॉक्स की रिकमेंडेशन कर रही थी अपने ग्रुप में और उन पर केवल एक लाख रुपए का जुर्माना लगाया गया है।
हम्म, हम्म।
लेकिन आप ये मान के चलिए कि ये जो दोनों मामले हैं, पहली बार SEBI ने इन दो मामलों के जरिए ये मैसेज देने की कोशिश की है उन लोगों को जो बिना किसी लाइसेंस के लोगों को एडवाइजरी सर्विस देते हैं।
सर लेकिन यहाँ पर एक मुद्दा ये भी है, क्योंकि देखिए शिकायत कई बार ये देखने को मिला है जो रजिस्टर्ड investment एडवाइज़र हैं, जो बेसिकली वो जो SEBI के जरिए रजिस्टर्ड है, उनका जो पूरा ग्रुप है वो, वो साफ तौर पर कई बार SEBI को शिकायत कर चुके हैं और इसका देखिए वो पुरजोर विरोध भी करते हैं कि भाई ऐसे लोगों को क्यों अलाउ किया जाता है, ऐसे लोगों को क्यों इजाज़त दी जाती है कि वो सोशल प्लेटफॉर्म पर share market से जुड़े हुए स्टॉक से जुड़ी हुई जानकारी दें, जबकि वो रजिस्टर्ड नहीं है, कि उसमें और उनमें ज़मीन आसमान का अंतर है, उसके बावजूद इस तरह की कार्रवाई चल रही है। ठीक है, अभी हाल ही में जो SEBI है वो तेज़ कार्रवाई कर रही है इसको लेकर, लेकिन वित्त मंत्र वित्त मंत्रालय की ओर से अभी तक कोई गाइडलाइंस नहीं जारी की गई हैं, तो इसको इस, किस तरीके से देखते हैं?
मुझे लगता है कि SEBI ये कई बार कह चुका है और आने वाले समय में हो सकता है कि कुछ सख्त गाइडलाइन या नियम आ जाएं। हालांकि एक गाइडलाइन के तौर पे कुछ आई थी लेकिन वो प्रभावी नहीं है। SEBI का कहना ये है कि SEBI से लोग, पहले मैं आ, उन लोगों की बात करता हूँ जो रजिस्टर्ड एडवाइज़र है।
हम्म,
आ, उन लोगों का कहना ये है कि हमारे पास हमें कई तरह के डिस्क्लोज़र देने पड़ते हैं, हमें कई बातें कहनी पड़ती हैं, उसके बावजूद उसके बावजूद उन्हें अपने बिजनेस करने में कई बार परेशानी भी होती है।
हम्म, हम्म,
स्टॉक्स रिकमेंडेशन, स्टॉक्स बताने के बाद भी उन्हें कई तरह की उन पर पाबंदियां हैं जो जिनके पास लाइसेंस है।
हम्म, बिल्कुल।
साथ ही मैं एक मुद्दा और आपके संज्ञान में लाना चाहूँगा कि जो रजिस्टर्ड फाइनेंशियल प्लानर हैं, जो केवल आपके निवेश का एक फाइनेंशियल प्लानिंग करके देते हैं, उनके लिए भी SEBI के नियम काफ़ी सख्त हैं।
हम्म,
तो ये दोनों लोग, यानी कि जो रजिस्टर्ड investment एडवाइज़र हैं दोनों तरह के, जो स्टॉक्स रिकमेंड करते हैं और दूसरी बात रजिस्टर्ड investment प्लानर जो हैं, दोनों का कहना ये है कि SEBI को अब वो वक्त आ गया है कि जब सोशल मीडिया पे जो इस तरह की रिकमेंडेशन करते हैं लोग, लोगों को प्रभावित करते हैं और टिप्स के ज़रिए, टेलीग्राम चैनल के ज़रिए, व्हाट्सएप के ज़रिए जो इस तरह की रिकमेंडेशन करते हैं, उन पर शिकंजा कसा जाए।
हम्म, बल्कि हमने पीछे भी देखा था इस तरह के कई मामले पंपिंग और डंपिंग के भी आए थे और यहाँ तक कि वित्त मंत्री अपने बयान में साफ तौर पे ये चीज़ कह चुकी हैं कि अगर आपको सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर अगर दस सलाह मिल रही है तो दस में से दो या तीन सलाह ही होंगी जो सही मायनों में ठीक होंगी, वरना जो सात सलाहें लोग अपने पर्सनल एजेंडा चलाते हैं, अपने कई तरह की चीज़ें करते हैं अपना मुनाफा कमाने के लिए या फिर लोगों को बरगलाने के लिए इस तरह की चीज़ें करते हैं। तो ये पूरी हम लोगों ने कोशिश करी विश्लेषण करने की कि जो SEBI का जो लगातार SEBI कार्रवाई कर रही है उसको लेकर आपको कितना सचेत रहना चाहिए और अगर share market में आप निवेश कर रहे हैं तो किन किन चीज़ों का आपको ध्यान रखना चाहिए। तो कैसी लगी आपको चर्चा, आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और बिजनेस से जुड़े हर एक अपडेट को बेहद आसान भाषा में समझने के लिए देखते रहिए बिजनेस टुडे बाजार।
वीडियो पसंद आया तो हमें लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।